देखिए, अगर आप एक टीचर है, क्रिएटर है, एक यूट्यूबर है और किसी सब्जेक्ट मैटर पर एक्सपर्ट है, तो कहीं ना कहीं आपके मन में भी आता है कि इन सारे नॉलेज को सिर्फ वीडियो के थ्रू नहीं, कहीं ना कहीं आप बुक के थ्रू भी अपने यूजर्स को बताना चाहते हैं। और अगर आपके मन में एक बार भी थॉट आया है तो मैं आपको कहूंगा हाँ, आप भी अपनी बुक लिख सकते हैं, एक ऑथर बन सकते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे डिटेल में वन बाय वन, जिनके साथ में हम ये बात करेंगे कि वो कई सारी बुक्स लिख चुके हैं और वो हमें बताएंगे कि बुक का कंटेंट कैसे लेना है, क्या कंटेंट कॉपी किया जा सकता है, कैसे हम खुद से अपनी बुक लिख सकते हैं किसी रेफरेंस के साथ में, इसके बाद में कैसे हमें सही पब्लिकेशन की सर्च करनी है, इसके बाद हम कैसे इसे प्रॉफिटेबल बिजनेस बना सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज पर हमने डिटेल में बात करी है। तो मनमोहन जोशी सर के साथ में हम इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट कर जरूर बताइएगा। सर, बहुत सारे टीचर्स और क्रिएटर्स, एक चीज़ और इवन ये तो मैं बोल रहा हूँ, ये पर्सनली मैं सीखना चाह रहा हूँ, क्योंकि किसी डोमेन में नॉलेज होने के बाद में मुझे लगता है कि उस पर लिखा जा सकता है और आपसे ये इंस्पिरेशन लेना बहुत अच्छा रहेगा मुझ जैसे क्रिएटर्स के लिए कि एक ऑथर कैसे बनाया जाए।
हाँ।
क्योंकि सर हाल ही में आपकी कुछ समय पहले एक बुक आई थी इंडियन पीनल कोड को रिलेटेड, और
हाँ जनवरी 2022 में वो आई थी, एक साल होने को आया।
एग्जैक्टली, और वो और अमेजोन में आ, मतलब बेस्ट
पिछले आठ महीने से नंबर वन बेस्ट सेलर चल रही है।
एग्जैक्टली सर। तो सर अरे डेफिनेटली सर, वो उसका कंटेंट होगा सर।
ऑल माइटी हाँ।
मैं क्योंकि बुक पढ़ने का शौक मुझे थोड़ा सा लगा है इस समय, तो मैं जानता हूँ कि बुक पढ़ना तभी बुक तभी सक्सेस हो सकती है जब उसमें कुछ कंटेंट हो उस लेवल।
इसमें तो कोई शक नहीं है। मैं इस बात को, आपकी बात को यहाँ रोक कर कर दूं, बुक ही नहीं, अगर हम यूट्यूब या फेसबुक या इंस्टा की भी बात कर रहे हैं तो I always use to say content is the king. Otherwise बाकी सारी बातें, जैसे आप और हम ही बीच में चर्चा कर रहे थे हम कि क्या चीजें और होनी चाहिए कि वीडियो बेहतर बने।
हम्म
सो शायद आपने ये बात कही थी कि अगर कंटेंट बढ़िया हो तो कैमरे से शूट हो तो भी चल जाता है, है ना।
करेक्ट सर,
तो कैमरे से आदमी मोबाइल से शूट करके कोई चीज डाल दे और वायरल हो जाती है अगर वो कंटेंट में दम है।
एग्जैक्टली।
सो बुक हो या यूट्यूब हो या इंस्टा हो, content is the king. Yes.
तो सर अगर मैं एक बुक लिखना चाहूँ तो मुझे आप किस तरीके से गाइड करेंगे?
हम्म
आप एक, एक अच्छे टीचर भी है ही सर, तो एज अ टीचर अगर आप, मैं आपसे ये जानना चाहूँ कि मुझे अगर बुक लिखना है तो उसकी प्रोसेस क्या होगी सर?
देखिए, पहली बात तो यह है कि जब बुक लिखनी है, जैसे मैं एग्जांपल दूं, बुक दो तरह से लिखी जाती है। एक तो ऐसी किसी टॉपिक पर आप बुक लिख रहे हैं जो ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल है, या ऐसे किसी टॉपिक पर आप बुक लिख रहे हैं जो पहले कभी अवेलेबल नहीं था।
करेक्ट। हम्म
अगर पहले कभी अवेलेबल नहीं था तो आपको ये देखना चाहिए कि आप किस आ, आ, मतलब क्या कहना चाहिए, कम्युनिटी या क्लास को आप जो है उसको, कम्युनिटी क्लास मींस किसके लिए आप लिख रहे हैं।
हम्म
जैसे मान लेते हैं आप जो बुक लिख रहे हैं वो बिजनेसमैन के लिए लिख रहे हैं क्या, टीचर्स के लिए लिख रहे हैं क्या, या स्टूडेंट्स के लिए लिख रहे हैं क्या, वो क्लास कौन सी है जिसको आप टारगेट कर रहे हैं।
हम्म
जैसे मैंने पहली किताब लिखी थी 2012 में और बुक का नाम था S C and S T prevention of atrocities act 1989।
हम्म
उस समय तक उस पर्टिकुलर टॉपिक पर स्टूडेंट्स के लिए कोई किताब नहीं थी।
हम्म
That was the first book what I have written.
Correct.
और मैंने पहले क्या देखा, क्या इसमें कोई किताब अवेलेबल है? तो मैंने देखा हाँ किताबें अवेलेबल है, हजार पेज की, बारह सौ पेज की, चार वॉल्यूम में। ये किसके लिए था? एडवोकेट्स के लिए।
हम्म
मेरा टारगेट जो ऑडियंस था वो थे स्टूडेंट्स जो एमपीपीएससी पढ़ रहे हैं।
स्टूडेंट्स। हम्म
तो मुझे लगा कि इनको आसान सरल भाषा में इनके काम की बात कैसे दी जाए।
करेक्ट।
सो, मैंने उसको नोट डाउन किया, जॉट डाउन किया और वो पब्लिश होके आया। और लॉ के सेगमेंट में पहली बार ऐसा हुआ था कि छह महीने में दस हजार किताबें बिक गई। तो लॉ में ऐसा नहीं होता, एकेडमिक्स में ऐसा नहीं होता। तो बिक गई तो मोटिवेशन आ गया वहां से, और वहां से फिर बहुत सारे पब्लिशर्स हैं जिन्होंने अप्रोच किया और किताबें लिखनी शुरू हुई।
हम्म
तो किताब कैसे लिखनी चाहिए? तो सबसे पहले हमको देखना चाहिए टारगेट ऑडियंस कौन है, नंबर वन।
करेक्ट।
दूसरे नंबर पे देखना चाहिए क्या उस सब्जेक्ट मैटर पे और किताबें हैं।
हम्म
अगर हैं तो आपको वो सारी किताबें अपने सामने रखनी चाहिए।
बिल्कुल।
दो चीज के लिए। पहला फॉर द रेफरेंस, यस, क्योंकि अगर पहले से कोई रिनाउंड बुक है और अगर आप उसका रेफरेंस ले रहे हैं तो कहीं से कहीं तक ये चोरी नहीं है, ये अपराध नहीं है।
चोरी करेक्ट।
और आप उसमें जरूर बताएं कि मैंने यहां से रेफरेंस लिया, इस ऑथर को पढ़ा।
हम्म
जैसे हम कई बार कहते हैं ना कि मैंने फलां को देख करके ये स्टार्ट किया या इसको हमने किया, किसी को कोट करना is not an offence.
हम्म Correct.
आपने जब कभी कुछ भी जीवन में सीखा है और उसका क्रेडिट आप किसी को देते हैं तो ये आपका बड़प्पन है, इससे आप छोटे नहीं हो जाते।
बिल्कुल सही।
तो पहली बात तो ये, जैसे मैंने आईपीसी लिखी तो आईपीसी में अराउंड 18 टू 20 बुक्स ऑलरेडी मैं पढ़ चुका हूं, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में।
हम्म हम्म
तो वो सारी किताबें मेरे नजरों के सामने थी कि किसका कंटेंट क्या है, और दिमाग में ये था कि इससे कुछ अलग करना है।
हम्म
You can not say better, इसलिए नहीं कर सकते बेटर क्योंकि आपसे क्या पता बहुत बुद्धिमान लोगों ने बहुत कुछ काम कर गए।
करेक्ट।
आईपीसी पर एच एस गौड़ साहब की जो किताब है, हरि सिंह गौड़ साहब की, वो अपने आप में लैंडमार्क है, मतलब हम उसके आसपास नहीं आ सकते।
बिल्कुल।
या रतनलाल धीरज लाल पब्लिकेशन की जो आईपीसी की दो वॉल्यूम में किताब आती है वो अपने आप में कमाल है। ये कुछ ऐसे क्रिएशंस हैं जिससे आप you can not fight with, आप लड़ नहीं सकते। But what you can do, if you can not do better, you can do different.
hmm Correct.
तो मेरी समझ ये कहती है जब आप चीजों को अलग तरीके से करते हैं और टारगेट ऑडियंस को ध्यान में रख के उनके बेनिफिट के लिए करते हैं, फिर तो हर चीज चलती है।
हम्म बिल्कुल सर।
तो मैंने यही काम किया कि टारगेट ऑडियंस मेरे थे वो स्टूडेंट्स जो एलएलबी कर रहे हैं या वो जो जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं, मुझे पता है उनको प्रॉब्लम क्या आती है।
हम्म
उनको पहली प्रॉब्लम आती है पर्टिकुलर सेक्शन को समझें कैसे, तो उसको मैंने बहुत छोटे सेगमेंट में तोड़ दिया, नोट्स छोटे छोटे बना दिए।
हम्म
फिर उनको चाहिए क्या होता है उससे रिलेटेड केस लॉस कहाँ ढूंढें, वहां केस लॉस भी दे दिए। फिर उनको चाहिए होता है इससे क्वेश्चन कैसे आएंगे, तो साथ में क्वेश्चंस भी दे दिए। अब बच्चे को कहीं नहीं जाना, एक किताब में सारी चीजें मिल गई, उसका बेनिफिट हो गया।
तो मतलब ये है कि अगर मैं किसी बुक से कुछ रेफरेंस लेके even in terms of content को लिया जा सकता है sir?
In terms of content भी आप ले सकते हैं। देखिए पहली बात तो यह है कि अगर मान लेते हैं गवर्नमेंट की वेबसाइट से आप कोई कंटेंट ले रहे हैं, yes you can take that, वो पब्लिक डोमेन में है, लेकिन आपको रेफरेंस देना चाहिए कि मैंने ये डेटा फला जगह से लिया है।
हम्म हम्म
या जैसे मान लेते हैं कोई ऐसी बुक है जो पब्लिक डोमेन में, पब्लिक डोमेन में कौन सी बुक होती है, वो जिसको पब्लिश हुए 20 साल से ज्यादा हो गया, 20 इयर्स तक तो कॉपीराइट ही होता है, 20 साल के बाद वो बुक पब्लिक डोमेन में आ जाती है, तो आप उससे कुछ कंटेंट ले सकते हैं जिसमें आप रेफरेंस देना चाहिए कि इस बुक से मैंने ये कंटेंट लिया है।
हम्म करेक्ट।
तो आप एज it is content लेने की जगह मैं कह रहा हूँ रेफरेंस जैसे कोट आपने किसी को किया तो एक लाइन का कोट आपने कहीं से ले लिया yes you can do that जैसे हम लॉ में जजमेंट्स कहीं से लेते हैं जजमेंट्स या तो हम क्रिमिनल लॉ जर्नल से लेंगे या ऑल इंडिया रिपोर्ट सर्च से लेंगे या सुप्रीम कोर्ट केसेस से लेंगे तो हम उसका रेफरेंस देते हैं ये केस यहाँ से लिया गया है।
रेफरेंस। हम्म हम्म। करेक्ट। सर ये तो रहा कंटेंट की बात हुई। जब इस कंटेंट को आप अपनी भाषा में लिख देते हैं तो इस इस भाषा को ठीक करना अ, लिखते हुए इसको टाइप वाले मॉडल में लेके आना, उसमें किन लोगों की हेल्प होती है और क्या रिक्वायरमेंट होती है उस चीज़ के लिए?
देखिए पहली बात तो ये है कि अगर आप कोई जनरल बुक लिख रहे हैं जनरल मतलब नॉवेल लिख रहे हैं कविता लिख रहे हैं या कोई कहानी लिख रहे हैं ऐसी वाली कोई चीज है जिसको हम कहेंगे लिटरेरी बुक साहित्यिक किताबें तो लिटरेचर के लिए तो लोग हैं जानकार जो चीजों को करेंगे।
हम्म हम्म हम्म
अगर आप टेक्निकल बुक लिख रहे हैं जैसे एग्जांपल के लिए आप अपने फील्ड में कोई बुक लिखना चाहते हैं कि how to be a digital creator और how to be a successful digital creator और help book for a teacher मैंने तीन चार टाइटल भी दे दिए आपको।
correct. हम्म हम्म अरे thanks sir, मैं डेफिनेटली कोशिश करूंगा इस पे कुछ।
सो so, अगर आपने ये कुछ टाइटल लेकर काम किया है तो मुझे नहीं लगता कि आपकी बुक को आपसे बढ़िया कोई और अरेंज कर सकता है।
हम्म बिल्कुल ये बात।
उसका रीजन है कि एक जो लिटरेचर का जानकार है वो उसमें कुछ चेंजेस कर देगा और वो चेंजेस काम के नहीं होंगे।
हम्म
जैसे मैंने एक प्यारी सी कहानी सुनी आपको बताऊं रविन्द्रनाथ टैगोर ने गीतांजलि लिखी और जब उनको नोबेल प्राइज मिला गीतांजलि के लिए आपको पता हो तो कविता थी।
हम्म हम्म
तो उन्होंने क्या किया कि उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन किया और ट्रांसलेशन के बाद एक ग्रामेरियन जो ग्रामर के जानकार थे उनको वो दिखाया कि इसको चेंज इसको पढ़ लीजिए एक बार।
हम्म
अब ग्रामर के जानकार को कविता की जानकारी नहीं है लेकिन उसने कुछ वर्ड चेंज कर दिए ये ये चीजें ऐसी हैं।
हम्म
और जब उन्होंने एक महान कवि को जो उस लैंग्वेज के कमी कवि थे इंग्लिश भाषा के जब वो किताब दिखाई तो उन्होंने वही तीन जगह पॉइंट किया कि एक जगह गड़बड़ है।
ओके।
और टैगोर साहब कहते हैं गुरुदेव कि ये जगह किसी ग्रामेरियन ने चेंज की है मेरे शब्द ये थे। उन्होंने कहा यही शब्द बढ़िया है। तो आपकी बात को आपसे बढ़िया तो कोई ठीक नहीं कर पाएगा। टाइपिंग में प्रॉब्लम यह है कि जब कभी आप किसी को टाइपिंग करने के लिए देते हैं तो टाइपिस्ट जब टाइप करेगा उसमें टाइपिंग एरर्स आएंगे। आपको ऐसे टाइपिस्ट नहीं मिलते हैं जो टाइपिंग एरर के बिना काम कर दें।
आएंगे बिल्कुल। काम कर
तो टाइपिस्ट टाइप करेगा टाइप करने के बाद आपको एक प्रूफ रीडर से प्रूफ करवाना होगा। बहुत जरूरी है कि प्रूफ रीडर उस टेक्निकल बात की जानकारी रखता हो।
जानकारी रखता हूँ।
मतलब अगर आप जो कंटेंट क्रिएट कर रहे हैं अगर प्रूफ रीडर को वो शब्द नहीं पता तो क्या चेक करेगा उसमें?
बिल्कुल।
तो एक प्रूफ रीडर चाहिए। फिर प्रूफ रीडर चेक करने के बाद वापस टाइपिस्ट उसे करेक्ट करेगा और फिर आपको एक बार फाइनली उसको पढ़ना पड़ता है।
हम्म
This is the entire process. और इस बीच में आपको एक काम और करना होता है, एक अच्छा पब्लिशर सर्च करना होता है।
एग्जैक्टली मैं उसी पॉइंट पे आने वाला था।
तो पब्लिशर कैसे मिलेंगे आपको? अगर आपने पहले कोई काम कर रखा हो तो वो काम तीन चार बड़े पब्लिशर को भेजिए, क्योंकि हर पब्लिशर अच्छा ऑथर ढूंढ रहा है। या दूसरी बात यह है कि मान लेते हैं आपने कोई एक नया कंटेंट क्रिएट किया है तो उसके कुछ डेमो चैप्टर्स बनाइए।
हम्म
बुक लिखने की शुरुआत इंडेक्स से होगी।
करेक्ट।
मतलब आप एक किताब में क्या उसका फ्रेमवर्क होगा पहले आप वो तैयार करेंगे कि मेरी बुक में ये ये चीजें होंगी, ये इतने चैप्टर्स में डिवाइड होगा, हर चैप्टर इतने सब चैप्टर में डिवाइड होगा, पहले इंडेक्स प्रिपेयर होगा।
हम्म बिल्कुल।
तो इंडेक्स और कोई इंट्रोडक्शन का चैप्टर या कोई भी एक चैप्टर जिसमें आपने बढ़िया बात लिख दी है वो दो किसी पब्लिशर को भेजिए।
बिल्कुल।
अगर उसमें दम है तो पब्लिशर आप तक ढूंढते हुए आएगा।
हम्म
अगर आप पहले बार बुक लिख रहे हैं तो यू कैन नॉट नेगोशिएट, आप नेगोशिएशन के स्टेज पे नहीं है।
हम्म।
तो पहले बार में तो बुक लिखते समय आपको ये देखना चाहिए ठीक पब्लिशर हो जिसकी रीच मैक्सिमम ऑडियंस तक हो, जो किताब रीडर तक पहुंचा दे।
हाँ। बिल्कुल।
ऐसे को ढूंढिए, पैसे को मत देखिए, जिसकी ऑडियंस तक रीच हो, जो रीडर तक पहुंचे।
हम्म।
अगर ये काम हो गया, आपकी किताब चल पड़ी, तो शायद अगली बार आप नेगोशिएशन के स्टेज पर होंगे जहां आप बार्गेन कर सकेंगे कि मुझे कुछ राइटिंग साइनिंग अमाउंट चाहिए, मुझे कुछ रॉयल्टी इतना चाहिए, आप बात कर सकेंगे।
हम्म। हम्म।
अदरवाइज फर्स्ट स्टेज पे तो कोई भी आपको आपके मन का पैसा नहीं देगा। तो पहली बार समझ लें, पहला जो आप किताब लिखेंगे, पहली बुक, वो बुक आप लिखेंगे just for the purpose of marketing.
Marketing.
अगली बार से जो है आपकी ब्रांडिंग होकर के आपको इनकम स्टार्ट होगा।
सो आई होप अब आपके दिमाग में क्लियर होगा कि आपको बुक लिखने के लिए जर्नी कैसे शुरू करनी है। तो बस उठाइए रेफरेंस बुक और शुरू हो जाइए बुक लिखना। इसके अलावा भी कोई डाउट आता है, अगर आप चाहते हो मैं आपके लिए कोई पब्लिकेशन फाइंड आउट करके दूं, तो कमेंट करके मुझसे जरूर पूछिएगा, मैं जरूर हेल्प करूंगा। Thank you so much for watching.